Hello MSc, welcome to my channel. तो आज के लेक्चर पे हमने बात करनी है, हमारा एक टॉपिक रह गया था जो है आपकी limitations and applications of VSEPR theory. Okay, तो देखिए VSEPR theory की जो एप्लीकेशंस है, लिमिटेशंस है, आज हमने पढ़ना है। तो मैंने इन दोनों को एक ही लेक्चर में ऐड कर दिया क्योंकि देखिए बाकी थ्योरीज के कंपेयर में ना VSEPR theory, देखो आपको मालूम है सारी थ्योरीज में कुछ ना कुछ लिमिटेशंस रहती हैं, ठीक है, क्योंकि कोई भी चीज आइडियल हो नहीं सकती, सारी एक ही इंसान में सारी खूबियां हो नहीं सकती। वैसे क्या है, एक ही थ्योरी के अंदर हम लोग सारी चीजें प्रिडिक्ट तो कर नहीं सकते। ओके, तो उस थ्योरी में कुछ ना कुछ लिमिटेशंस बन जाती है। लेकिन बाकी थ्योरीज के कंपेयर में जैसे VBT पढ़ा, CFT पढ़ा, आपने MOT पढ़ा, उनके कंपेयर में VSEPR theory पे इतनी लिमिटेशंस नहीं हुई। ओके, तो इसलिए मैंने क्या किया, इन दोनों चीजों को एक ही साथ ऐड किया ताकि हमारा टाइम भी सेव हो जाए और जल्दी से हमको चीजें क्लियर हो जाए। ओके, तो देखिए हमने क्या कर रखा है, देखो प्रीवियस लेक्चर पे VSEPR theory से रिलेटेड हमने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, क्या होते हैं पोस्टुलेट, VSEPR theory का आप यूज क्यों करते हैं और कैसे आप किसी भी मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री शेप को डिटरमाइन कर सकते हैं with the help of VSEPR theory, VSEPR theory को यूज करके। ओके, तो होप आपने वो चीजें देखी होंगी। तो आज हम लोग बात करते हैं लिमिटेशंस पे। ओके, तो ये टॉपिक हमारा छूट गया था क्योंकि कुछ सिलेबस पे क्या है ना, ये कुछ यूनिवर्सिटी के सिलेबस पे लिमिटेशन और एप्लीकेशन नहीं दी हुई थी। ओके, तो मुझे लगा नहीं है तो मैंने इसे स्किप कर दिया, बट ये है तो हम लोग इसे भी पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो देखिए, देखो होता क्या है लिमिटेशंस पे, मैं आपको बताती हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखा है, ये बोल रहा है VSEPR model is a powerful tool used by the chemist. अब ऑब्वियस सी बात है, VSEPR theory क्या है, बाकी थ्योरी के कंपेयर में भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल टूल रहेगी थी। क्यों? क्योंकि देखिए ना, ये पहली थ्योरी थी जिसने मॉलिक्यूल की शेप और ज्योमेट्री के बारे में बात की थी। अब बताइए पूरी केमिस्ट्री में आपकी ऑर्गेनिक ले लीजिए, फिजिकल ले लीजिए, इनऑर्गेनिक ले लीजिए, सारी केमिस्ट्री आपकी मॉलिक्यूल से बनी है। और अगर आपको मॉलिक्यूल के बारे में नॉलेज लेनी है, उसके बारे में जानना है, तो सबसे पहले प्राइमरी चीज आपकी क्या है, आप मॉलिक्यूल का शेप डिटरमाइन कर लीजिए, ज्योमेट्री डिटरमाइन कर लीजिए, बाकी की चीजें आप खुद ब खुद नॉलेज आपको हो जाएगी। ओके, तो वही चीज है कि VSEPR theory आपकी पहली थ्योरी थी जिसने किसी भी मॉलिक्यूल की शेप ज्योमेट्री के बारे में बात की थी। तो ये बोल रहा है कि VSEPR theory आपके लिए क्या रही थी, हमारे लिए, हमारी केमिस्ट्री के लिए, हमारे केमिस्ट के लिए एक पावरफुल टूल रहेगी थी जिसकी हेल्प से आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि किसी भी मॉलिक्यूल का शेप क्या है, किसी की ज्योमेट्री क्या है। ठीक है, तो अभी भी आप देख सकते हैं, आपको कोई मॉलिक्यूल दे दिया जाए, आप कैसे ज्योमेट्री प्रिडिक्ट करेंगे, तो आप हमेशा VSEPR की ही हेल्प लेते हैं। ओके, लेकिन इसके बावजूद भी क्या है, इसमें कुछ ना कुछ लिमिटेशंस आ गई थी क्योंकि कोई भी चीज तो आइडियल होती नहीं है, लिमिटेशंस तो सब में आनी है। तो लिमिटेशंस क्या है, तो आज हम उसको डिस्कस करेंगे। तो पहले लिमिटेशंस क्या बोल रहा है, देखिए यहाँ पर लिखा है कि VSEPR theory failed for the isoelectronic species, यानी कि VSEPR theory isoelectronic species के लिए फेल होगी। अब आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज क्या होता है, देखिए यहाँ मैंने सारा मटेरियल आपके लिए लिखा हुआ है, आपके रिवीजन पर्पस में ये हेल्पफुल रहेगा। तो देखो पहले मैं आपको सिंपली ऐसे बता देती हूँ। देखो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज मतलब क्या हुआ ना, देखो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज मतलब कि अगर आपको मैं कोई दो मॉलिक्यूल दे दूं, ओके, अब दोनों मॉलिक्यूल में अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे, सपोज इसमें नंबर ऑफ काउंट इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सिक्सटी इलेक्ट्रॉन है, और इसमें भी क्या है नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन क्या है? 60 इलेक्ट्रॉन है ओके तो आप देख सकते हैं दोनों स्पीसीज क्या है, चाहे अलग अलग होंगे, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अलग होगा, सब कुछ अलग होगा, लेकिन अगर आप इनके नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे तो दोनों के 60 60 आ रहे हैं। इट मीन्स ये दोनों इलेक्ट्रॉन दोनों स्पीसीज क्या है? आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक मतलब आइसो मतलब सेम इलेक्ट्रॉनिक यानी कि नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन अगर दो स्पीसीज में नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन आइडेंटिकल होंगे सेम होंगे तो ऐसी स्पीसीज को क्या बोलते हैं? आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज ओके इतनी चीज़ क्लियर है। लेकिन देखो ये बोल रहा है कि VSEPR theory iso electronic species के लिए फेल हो गई थी। फेल हो गई इसी मतलब कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक देखो वीसीपीआर का काम क्या है? शेप को प्रिडिक्ट करना ज्योमेट्री को प्रिडिक्ट करना। तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के लिए फेल हो गई थी। इट मींस क्या होगा कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज का प्रॉपर वर्क बोल सकते हैं करेक्ट शेप और ज्योमेट्री को डिटरमाइन नहीं कर पाई थी। चीज़ें क्लियर है। अब देखो मैं यहाँ पर दिखाती हूँ आपको। यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया है। एक एग्जांपल है आपका I F seven दूसरा एग्जांपल है आपका T E F seven negative okay अब ये दोनों स्पीसीज क्या है? एक टाइप की आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है। क्यों? क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन दोनों स्पीसीज के अगर आप नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे तो दोनों के केस में आपको 57 नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन ही मिलेंगे ओके अब देखो 57 नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सेम है तो ज्योमेट्री सेम होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि VSEPR थ्योरी जो है वो ज्योमेट्री डिटरमाइन तो करती है, हमें इतना तो पता है, लेकिन जो ज्योमेट्री डिटरमाइन करती है वो किसके बेसिस पे करती है? नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे। अब आप खुद ही समझ लीजिए, अगर दोनों स्पीसीज में नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सेम है तो ऑब्वियस सी बात है कि VSEPR थ्योरी के अकॉर्डिंग इनकी ज्योमेट्री भी सेम होनी चाहिए। मैंने आपको ऑलरेडी ये चीज़ पढ़ाई हुई है ओके तो देखो VSEPR थ्योरी के अकॉर्डिंग इनकी ज्योमेट्री होती भी सेम है ओके तो देखो VSEPR थ्योरी के अकॉर्डिंग इनकी ज्योमेट्री होती है पेंटागोनल बाइपिरामिडल जो मैंने आपको यहाँ शो किया ओके ये है I F seven दूसरा है T F seven negative okay तो ये है आपकी पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री आप देख सकते हैं ये स्काई ब्लू से जो मैंने लाइन रिप्रेजेंट की है, ये क्या है? पेंटागोनल स्ट्रक्चर है one two three four five okay pentagonal है, लेकिन ये बाइपिरामिडल भी है क्योंकि सेंटर पे फाइव फ्लोरिन तो आपके यहाँ आ गए, लेकिन दो फ्लोरिन भी तो I F seven I F seven देखो देखो ये टी लगा देना, ठीक है? यहाँ अगर आपको टी एफ़ सेवन नेगेटिव के लिए बनाना है तो आई को हटा के आप टी लगा सकते हैं, ठीक है? स्ट्रक्चर दोनों के सेम रहेंगे ओके और यहाँ पर एफ़ सेवन है दोनों के केसेस पे तो फाइव ये जो आपके फ्लोरिन है, ये तो इक्विटोरियल बन गए, ये बन गए आपके इक्विटोरियल जो कि फाइव है ओके और ये दो बचे हुए फ्लोरिन जो है वो आपके बन गए एक्सियल तो ये दोनों एक्सियल है। तो देख सकते हैं ये फाइव फ्लोरिन ने तो अपना काम कर दिया पेंटागोनल बना दिया ओके लेकिन दो एक्सियल फ्लोरिन की वजह से इसका स्ट्रक्चर क्या हो गया पेंटागोनल बाई पिरामिडल तो आप बोल सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू VSEPR दोनों का शेप क्या है सेम है, जो कि है पेंटागोनल बाई पिरामिडल ओके बट देखो ये तो आपने एक थ्योरी की हेल्प से प्रिडिक्ट किया है इनका शेप ओके बट क्या एक्चुअल में इनका शेप ऐसा होता है? बिल्कुल नहीं होता। क्यों? क्योंकि अगर आप अपने आ, बोल सकते हैं इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से जैसे आपका इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर को लिखा है इलेक्ट्रॉन डिफ्रेक्शन या फिर एक्सरे डिफ्रेक्शन डाटा की हेल्प से अगर आप इनका स्ट्रक्चर प्रिडिक्ट करेंगे ना तो इनका स्ट्रक्चर कभी भी सेम नहीं आता है ओके तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर को क्या होगी, इसकी लिमिटेशंस क्रिएट होगी। क्यों? क्योंकि VSEPR theory के अकॉर्डिंग ये दोनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक ऐसे आपको number of iso electronic species मिल जाएँगी जिनका स्ट्रक्चर और ज्योमेट्री क्या है सेम है। जैसे यहाँ पर को मैंने एक एग्जांपल की हेल्प से एक्सप्लेन किया ओके तो इन दोनों का स्ट्रक्चर अकॉर्डिंग टू VSEPR क्या होना चाहिए? पेंटागोनल बाइपिरामिडल होना चाहिए। लेकिन इलेक्ट्रॉन डिफ्रेक्शन मेथड या फिर आप एक्सरे डिफ्रेक्शन मेथड की हेल्प से देखेंगे कि इन दोनों की, अगर आप इन दोनों की ज्योमेट्री देखना चाहेंगे तो इन दोनों ज्योमेट्री क्या होती है, कभी भी सेम नहीं आती। तो it means अगर सेम नहीं आ रही it means यहाँ पर को VSEPR theory fail हो गई। क्यों? क्योंकि VSEPR theory क्या बोलती थी, अगर नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि वो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे ज्योमेट्री और शेप के बारे में बताती थी, और अगर नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन दो मॉलिक्यूल के, दो स्पीसीज के सेम है तो ऑब्वियस सी बात है कि उनकी ज्योमेट्री भी सेम होनी चाहिए। बट यहाँ पर कोई ऐसी चीज़ नहीं हुई। क्लियर हुआ? तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रॉन डिफ्रेक्शन और एक्सरे डाटा के according indicate that the equatorial fluorine atom in T E F seven are not coplanar, moreover the bond length of equatorial I F, यानी कि ये I F की बात कर रहा है, and the T E F seven are different. और यहाँ पर को बॉन्ड लेंथ भी डिफरेंट करती है। अगर आप I F seven में देखेंगे आयोडीन और फ्लोरीन के बीच की अगर आप बॉन्ड लेंथ देखेंगे और यहाँ पर को टी ई और एफ के बीच की जो बॉन्ड लेंथ देखेंगे वो दोनों भी अलग अलग हैं। अगर आप खुद ही सोच लीजिए अगर इनका स्ट्रक्चर एक जैसा होता तो बॉन्ड लेंथ भी एक जैसी होती। अब यहाँ स्ट्रक्चर ही अलग अलग है तो ऑब्वियस सी बात है कि इनकी बॉन्ड लेंथ भी क्या होंगे, अलग अलग होंगे। ओके, तो ये इनकी एक ए, क्या बन गई थी, लिमिटेशन बन गई थी। चीजें क्लियर है, समझ में आया? अगली चीज आगे बढ़ते हैं, दूसरी लिमिटेशंस क्या है। दूसरी लिमिटेशन है VSEPR theory की कि ये फेल हो गया था for the transition metal complex. तो लिखा है VSEPR theory fail for the transition metal complex. इसका मतलब क्या हुआ, देखिए VSEPR theory क्या है, सारे कॉम्प्लेक्स के लिए, सारे टाइप के कंपाउंड के लिए ज्योमेट्री और शेप को प्रिडिक्ट करने में फुलफिल्ड नहीं रही थी। ओके, तो VSEPR theory ने नॉर्मल कंपाउंड जैसे आपके S block, P block element के लिए तो आ, वाले जो कंपाउंड है उनके लिए तो ज्योमेट्री और शेप को प्रिडिक्ट कर दिया था, लेकिन ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स यानी कि डी ब्लॉक एलिमेंट जो आपके रहते हैं उनके लिए शेप प्रिडिक्ट करना, स्ट्रक्चर प्रिडिक्ट करना VSEPR के बस पे बात की बस की बात नहीं थी। ओके, तभी तो CFT आई, CFT ने क्या किया, सिर्फ डी डी ब्लॉक एलिमेंट या फिर ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट जिसे आप कह सकते हैं उनके बेसिस पे स्ट्रक्चर और ज्योमेट्री की बात की थी, tetrahedral, octahedral, square planar, ETC. Okay, तो ये जो ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है अगर आप इसकी ज्योमेट्री निकालेंगे with the help of VSEPR theory तो आपको कभी भी आपको सही ज्योमेट्री प्रिडिक्ट नहीं होगी। इसका रीजन है because of inert pair effect. Okay, तो ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स क्या है, इनर्ट पेयर इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इनर्ट पेयर इफेक्ट मतलब कि आपका जो एस ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, एस ब्लॉक जो आपका एस ऑर्बिट होगा डी ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स में, ये नॉन बॉन्डिंग बिहेवियर का होता है, यानी कि बॉन्डिंग में कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करता है ओके तो इसी फिनोमिना को बोलते हैं इनर्ट पेयर इफ़ेक्ट तो ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स में इनर्ट पेयर इफ़ेक्ट होने की वजह से ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स का की ज्योमेट्री और शेप को आप VSEPR theory की हेल्प से कभी भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते ओके अगर आप प्रिडिक्ट करना भी चाहेंगे तो यहाँ देख सकते हैं आप VSEPR theory ने क्या है, कुछ ज्योमेट्रीज का कुछ ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स का ज्योमेट्री निकालने की, कैलकुलेट करने की कोशिश की थी। जैसे यहाँ पर लिखा है S C L six two negative T C L six two negative B R F seven negative okay इन सारे कंपाउंड की क्या है, इन्होंने ज्योमेट्री निकालना प्रिडिक्ट किया, मतलब ज्योमेट्री निकालने की इन्होंने कोशिश की और इन सब की ज्योमेट्री इन्होंने क्या निकाली, पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री। ये सारी ज्योमेट्री, इन सारे कंपाउंड की ज्योमेट्री इन्होंने क्या निकाली, पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री निकाली according to VSEPR theory okay लेकिन इन सारी ज्योमेट्री को भी जब आपने क्या है किसकी हेल्प से देखा, ये सारे जो आपके इंस्ट्रूमेंट रहते हैं, ये जो मेथड रहते हैं एक्सरे डिफ्रैक्शन मेथड, तो वहाँ अगर आपने चेक करेंगे तो ये सारे कंपाउंड कोई भी क्या है आपके पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री बनाते नहीं है ओके इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ भी VSEPR theory फेल होगी, क्योंकि VSEPR theory क्या है, इन ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स के एग्जैक्ट और प्रॉपर स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने के लिए, प्रिडिक्ट करने के लिए फुलफिल्ड नहीं है। चीजें क्लियर है? तो ये भी एक इसकी लिमिटेशंस बन गई थी। यहाँ थ्योरी मटेरियल दिया हुआ है, आप इसमें रिवीजन पर्पज के लिए यूज कर सकते हैं। मैं अभी जस्ट आपको चीजें एक्सप्लेन कर रही हूँ ओके तो यही चीज हो गया समझ में, तो ये दूसरी इसकी एक लिमिटेशन बन जाती है ओके नेक्स्ट चीज, अब हम आगे बढ़ते हैं। अगली चीज क्या बोल रहा है, this theory is fail to explain the shape of the molecule having a delocalised pair of electron okay तो अगर आप कोई ऐसा मॉलिक्यूल ले लें जिसमें क्या है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो है और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के साथ साथ वहाँ पर कोई डिलोकलाइज पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। डिलोकलाइज पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब ऐसे इलेक्ट्रॉन पेयर हैं जो कि एक पोजीशन में फिक्स नहीं है, वो एक डिलोकलाइज है। जैसे आप बेंजीन का स्ट्रक्चर देख सकते हैं, बेंजीन में क्या है, यहाँ पर को ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, लेकिन यहाँ भी तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। जो पाई बॉन्ड होता है इसी को बोलते हैं हम लोग डीलोकलाइज बॉन्ड, क्योंकि ये जो पाई बॉन्ड है, ये तो पाई बॉन्ड है, ये एक जगह फिक्स नहीं रहते, ये डीलोकलाइज होकर अपनी पोजीशन को शिफ्ट करते रहता है। तो कोई भी मॉलिक्यूल जिसमें क्या है डीलोकलाइज पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो ऐसे मॉलिक्यूल का कभी भी आप क्या है VSEPR theory की हेल्प से उसका स्ट्रक्चर प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। जैसे आप बेंजीन को ही देख लीजिए, बेंजीन एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसमें डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और कभी भी आपने VSEPR theory की हेल्प से बेंजीन का स्ट्रक्चर को प्रिडिक्ट करने की कोशिश नहीं की होगी ओके तो ये भी एक इसकी फेलियर बन जाता है, लिमिटेशन बन जाती है ओके नेक्स्ट चीज क्या बोल रहा है, this theory can not predict the shape of the highly polar molecule. Example के लिए both H two O and L I T L I two O should have a similar structure. अब आप देखिए VSEPR के थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है, आप अगर इन दोनों मॉलिक्यूल जो आपके यहाँ पे दिए हुए क्या है H2O और L I T O, okay L I two O, इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन निकालेंगे तो दोनों का हाइब्रिडाइजेशन आपका sp निकलेगा ओके sp मतलब कि ये मॉलिक्यूल क्या है, sp hybridisation मतलब कि आपका जो मॉलिक्यूल है वो लीनियर ज्योमेट्री का है। ओके, ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो देखो लीनियर ज्योमेट्री का है और दोनों के नंबर ऑफ़ वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो सेम है। इट मीन्स क्या है, पहले वाली बात आ गई कि अगर नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सेम है तो ऑब्वियस सी बात है इनकी ज्योमेट्री सेम होनी चाहिए। तो VSEPR थ्योरी के अकॉर्डिंग कि H2O और Li2O इन दोनों का नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन क्या है? एक है, यानी कि दोनों के एट एट इलेक्ट्रॉन है, ओके? अब एट एट इलेक्ट्रॉन है और दोनों का हाइब्रिडाइजेशन क्या है? एसपी है तो ऑब्वियस सी बात है दोनों की ज्योमेट्री क्या होनी चाहिए? सेम होनी चाहिए, वो भी कौन सी होनी चाहिए? एसपी मतलब लीनियर ज्योमेट्री होनी चाहिए, ओके? बट अगर आप दोनों की ज्योमेट्री देखेंगे आपको सेम नहीं मिलेगी, क्यों? क्योंकि एल आई टू ओ की अगर आप ज्योमेट्री बनाएँगे तो देन ठीक है, आपको क्या एक लीनियर ज्योमेट्री मिलेगी, ओके? लेकिन वाटर के केस पर आपको इतनी तो चीज़ें पता है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, वाटर कभी भी क्या आपका इस फॉर्म में नहीं रहता, क्यों? सॉरी ये आपका इस फॉर्म में कभी भी नहीं रहता। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन है। लोन पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन क्या करेगा? इन बॉन्ड पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन को कर देगा रिपेल। रिपेल्शन होने की वजह से आपका ऑक्सीजन में क्या है? दो लोन पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन तो पूरी तरह से क्या होंगे? स्टेबलाइज हो जाएँगे। स्टेबलाइज होने की वजह से क्या है? ये जो आपके बॉन्ड पेयर है, ये शिफ्ट हो जाएँगे नीचे की ओर और आपका स्ट्रक्चर क्या है? एक्चुअल लीनियर होने की बजाय क्या हो जाएगा? बेंट स्ट्रक्चर हो जाएगा। ओके तो ये भी किसकी लिमिटेशन थी? क्योंकि VSEPR थ्योरी ने तो क्या किया था? सिर्फ़ वैलेंस सेल को यूज़ करके अपने नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन को यूज़ करके शेप और स्ट्रक्चर की बात की थी ओके लेकिन अगर हम वही चीज़ यहाँ अप्लाई करें तो यहाँ वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि दोनों में नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सेम है और दोनों का हाइब्रिडाइजेशन एसपी है तो ऑब्वियसली बात है लीनियर ज्योमेट्री होनी चाहिए बट यहाँ पर लीनियर नहीं है। क्यों? रीजन चाहे कुछ हो बट VSEPR ने अगर इस चीज़ पर बात की है तो सारी कंडीशन फुलफिल करनी चाहिए ओके अगर VSEPR नंबर आप बोल रहे होंगे कि हाँ यहाँ तो ये चीज़ लग गया कि रिपल्शन हो गया, तब इसका स्ट्रक्चर ऐसा हुआ। तो VSEPR थ्योरी को थ्योरी को क्या है, ये सारी चीज़ें भी अपने पोस्टुलेट्स में डालनी चाहिए थी, ठीक है? तो लेकिन उन्होंने ये सारी चीज़ें वहाँ अप्लाई नहीं की तो इट मीन्स वो थ्योरी आपकी फेल हो जाएगी, ठीक है? क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपके बाद में चले आए, समझ में आया? तो ये सारी थी इनकी लिमिटेशंस ऑफ़ VSEPR थ्योरी, ठीक है? अब हम आगे बढ़ते हैं एप्लीकेशंस पे। तो देखिए अब एप्लीकेशंस क्या है? देखिए ना, अब देखो एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता दूँ, जब आपने अगर प्रीवियस लेक्चर्स देखे हैं तो आप एप्लीकेशन बहुत सिंपल वे में समझ जाएँगे, क्योंकि देखो ना VSEPR थ्योरी की एप्लीकेशन क्या होगी, मेन एप्लीकेशन तो यही है कि सिंपली क्या है, किसी भी मॉलिक्यूल का शेप और ज्योमेट्री को डिटरमाइन करने में VSEPR थ्योरी की हेल्प होती है। ओके, अब क्या इसे आप थोड़े अच्छी लैंग्वेज में लिख तो सकते हैं, बट एप्लीकेशन तो एप्लीकेशन ही रहेंगी। तो वो सारी एप्लीकेशन मैंने आपको जब मैंने पोस्टुलेट पढ़ाए थे, स्ट्रक्चर कैसे डिटरमाइन कराए थे, वहीं बता दिए थे। ओके, तो VSEPR थ्योरी में थोड़ा थ्योरेटिकल मटेरियल तो मैं आपको बता रही हूँ, बट आपने जो स्ट्रक्चर बनाना है वो कहाँ से बनाएँगे, जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर पर पढ़ाया हुआ है कि कैसे अगर आपका किसी भी मॉलिक्यूल का हाइब्रिडाइजेशन एसपी है तो आप कैसे उसका स्ट्रक्चर लीनियर कंसीडर कर रहे हैं। तो कुछ एग्जाम्पल देखिए टीचर को एक्सप्लेन कर लीजिए, समझ में आ रहा। तो देखो कुछ थ्योरी मटेरियल मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन कर रही हूँ, जैसे ये बोल रहा है, देखो एप्लीकेशन सबसे पहले क्या होगा, देखो VSEPR थ्योरी से पहले जो थ्योरी आई थी, थ्योरी का जो कॉन्सेप्ट आया था वो था लुईस डॉट स्ट्रक्चर का। ओके, तो देखो लुईस डॉट स्ट्रक्चर तो आया और लुईस डॉट स्ट्रक्चर की हेल्प से भी आप किसी भी मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते थे। ओके, लेकिन यहाँ पे जो आप स्ट्रक्चर ड्रॉ करते थे वो सिर्फ़ टू लेवल पे करते थे, यानी कि टू डायमेंशनल करते थे। टू डायमेंशनल मतलब कि आपका स्ट्रक्चर सिर्फ़ एक प्लेन पे एग्जिस्ट कर सकता था ओके अब आप खुद ही सोचिए कि कोई भी मॉलिक्यूल एक सिंगल प्लेन में एग्जिस्ट कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। सारे मॉलिक्यूल होते हैं थ्री पे। तो थ्री पे फ़र्स्ट टाइम जो बात की थी स्ट्रक्चर की, वो की थी VSEPR थ्योरी ने। तो वही चीज़ यहाँ लिखी है कि लुईस स्ट्रक्चर क्या है, आपको बताता तो है कि आपके टाइप के बॉन्ड के, आपके मॉलिक्यूल में किस टाइप के बॉन्ड है, नंबर ऑफ़ बॉन्ड कितने, कैसे मॉलिक्यूल आपके अरेंज है, बट ये सारी चीज़ें क्या होता है, सिर्फ़ टू डायमेंशनल वे में है, एक पेपर पे है, ओके, लेकिन सारे मॉलिक्यूल तो थ्री में है। तो VSEPR मॉडल ही आया था जिसने ये प्रिडिक्ट किया कि कैसे मॉलिक्यूल क्या है थ्री में एग्जिस्ट कर रहे हैं, और थ्री में अगर मॉलिक्यूल एग्जिस्ट कर रहे हैं तो उनका शेप क्या होगा, ज्योमेट्री क्या होगा, आप खुद ही समझ सकते हैं। अगर हम मैं टेट्राहेड्रल की बात कर रही हूँ तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री क्या होती है, ऐसे कुछ होती है, ओके। इसका मतलब क्या है, आपका ये मॉलिक्यूल अगर अबव द प्लेन है तो एक आपका बिलो द प्लेन होगा और दो आपके ऑन द प्लेन होंगे। समझ में आ रहा है, जैसे मिथेन का स्ट्रक्चर होता है, मिथेन का स्ट्रक्चर क्या है, टेट्राहेड्रल है और पूरा कभी भी प्लेन पे एग्जिस्ट नहीं करता। दो मॉलिक्यूल आपके प्लेन पे एग्जिस्ट कर रहे हैं लेकिन एक मॉलिक्यूल अबव द प्लेन है, दूसरा बिलो द प्लेन है। ये सारी बातें किसने बताई थी, VSEPR थ्योरी ने। समझ में आ रहा? तो VSEPR थ्योरी की सबसे बड़ी बात यह है कि उसने ज्योमेट्री और शेप के बारे में नॉलेज तो दी, लेकिन ये सारी नॉलेज थी थ्री में और सारी चीजें हमारे थ्री में ही होती है। तो ये सबसे बड़ी एप्लीकेशन थी VSEPR थ्योरी की। चीजें क्लियर आ रही? तो देखो उसके बाद क्या बोल रहा कि VSEPR थ्योरी ने वो सारे कॉन्सेप्ट को अपने साथ लगाते हुए चले, मतलब वो सारे कॉन्सेप्ट के बारे में बात की जो एक्चुअल में एग्जिस्ट करते हैं। जैसे बॉन्ड लेंथ के बारे में VSEPR थ्योरी ने बात की और आपको पता है बॉन्ड लेंथ तो होती ही होती है, मतलब कि इससे कुछ नई चीज के नई चीज समझ में आ रहा कि हम जिसको इमेजिन करना हमारे लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो, ऐसी चीजों को कुछ रिलेट नहीं किया। इसने अपनी थ्योरी में उन सारे पॉइंट्स को लिया जो कि बहुत बेसिक है, जो एक्चुअल में एग्जिस्ट करते हैं। चीजें समझ में आ रहा? तो ये है जैसे बॉन्ड लेंथ हो गया, सेंट्रल मेटल एटम हो गया, लोन पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन हो गया, ओके। तो अगली चीज क्या बोल रहे हैं, VSEPR model are based on the concept that the electron around the central metal atom and will be uh, configuration themselves to minimize the repulsion and that uh, dictate the geometry of a molecule. तो वही चीज बता रहा है। देखो मैंने आपको पहले पहले पे ही बोल दिया था, जैसे मैंने एप्लीकेशन बढ़ाई, मैंने क्या बोला, VSEPR थ्योरी के जो पोस्टुलेट्स हैं, पोस्टुलेट्स ही आपकी एप्लीकेशन का फॉर्म है, ओके। क्यों? क्योंकि पोस्टुलेट्स की हेल्प से तो आप किसी का किसी भी मॉलिक्यूल की क्या है ज्योमेट्री और शेप को प्रिडिक्ट कर रहे हैं, और कैसे प्रिडिक्ट कर रहे हैं वही चीज आपने यहाँ एप्लीकेशन में बतानी है। एप्लीकेशन पे सेपरेटली आपने क्या ये चीजें याद नहीं करनी कि एसपी के केस पे ऐसा हो रहा है, sp2 के केस पे ऐसा हो रहा है, वो सारी चीजें तो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो आपने बस क्या थोड़ा थ्योरी मटेरियल स्टार्टिंग में क्या है कुछ ऐसा लिखना है कि ताकि टीचर को थोड़ा अट्रैक्टिव लगे, जैसे यहाँ पर को मैंने लिखा हुआ है, ओके। उसके बाद बाकी चीजें आप वही लिखिए, यहाँ पे मैंने ब्लैंक कर रखा है, इसका मतलब ये है कि आपने बाकी चीजें वही लिखनी है कि आपको क्या है, सपोज आपको वो जो टेबल मैंने दिखाई हुई थी कि यहाँ पर को एसपी हाइब्रिडाइजेशन है, sp2 है, sp3 है, ओके, और sp के केस में ज्योमेट्री क्या होगी आपकी लीनियर होगी, लेकिन ज्योमेट्री और शेप में चेंजेस होता है, जैसे आपका स्ट्रक्चर आपकी ज्योमेट्री लीनियर हो सकती है बट शेप आपका क्या होगा, बेंट भी हो सकता है, वी शेप भी हो सकता है, समझ में आ रहा? तो वही चीजें आपने क्या लिखनी है, एप्लीकेशंस पे लिखनी, क्योंकि वही VSEPR theory की एप्लीकेशन है। VSEPR theory का बस एक ही काम है, देखिए बाकी थ्योरीज के तो नंबर ऑफ वर्क होता है, लेकिन VSEPR theory का एक ही काम है, शेप और ज्योमेट्री को प्रिडिक्ट करना। चीजें क्लियर है? तो ये इसकी एप्लीकेशन होती है, ठीक है। होप समझ में आया होगा, बहुत बेसिक है क्योंकि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ना, और बहुत बेसिक भी और इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। लिमिटेशंस तो मतलब ना के बराबर पूछी जाती है। VSEPR से एक ही क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन ये बनता है कि आपको पांच छह मॉलिक्यूल दे दिए जाएंगे, उसका shape, geometry, hybridization, magnetic moment, diamagnetic, paramagnetic, ये सारी चीजें आपको उसकी बतानी होंगी, ठीक है। तो वो सारी चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो अभी हम वीडियो को यहीं पे फिनिश करते हैं। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम होगी तो प्लीज मैसेज कर लीजिएगा, पूछ लीजिएगा। तो वीडियो को फिनिश करते हैं यहीं पर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।